हलो स्रोडेंट्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल अज किस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं डेरिवेशन ओफ इंटिग्रेटर रेट एक्वेशन्स फोर फर्स्ट ओर रेक्शन फर्स्ट ओर रेक्शन के थूँ हम लोग डेरिवेशन करेंगे इसका अगर हम लोग रेट निकालेंगे तो क्या निकलेगा मैनस डी ए अपोन डी टी मैनस डी ये क्या है चेंज इन दा कंस्टेशन ओफ रेक्टेंट है और डी टी क्या है टाइम इंटर्वल अगर इसका हम लोग रेट लोग का कोडिंग अगर रेट निकालेंगे तो rate हो जाएगा constant k a1 1 क्यों लिखे हैं क्योंकि ये first order reaction है अब दोनो rate को हम लोग क्या करेंगे compare करेंगे तो क्या हो जाएगा minus da upon dt equal to constant k a1 अब क्या करेंगे इसको हम लोग a को इधर ले जाएंगे और dt को इधर ले करके आएंगे तो क्या हो जाएगा minus da upon a equal to k dt हो जाएगा अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे minus को इधर ले करके आएंगे minus को इधर ले करके आएंगे तो क्या हो जाएगा da upon a equal to minus k dt equation 1 इस equation 1 में हम लोग क्या करेंगे दोनों साइड में बोथ साइड में हम लोग integrating करेंगे दोनों साइड integration करने पर क्या हो जाएगा integrate d a upon a equal to integrate minus k dt minus k constant है इसलिए integrate नहीं होगा इसलिए इसको हम लोग बाहर लिखेंगे तो क्या लिखेंगे इंटिग्रेशन के बात क्या करेंगे हम लोग d a integration d a upon a इसको हम लोग integration में l n लिखते हैं l n a लिखा जाएगा क्योंकि l n क्या है l n natural log है इसलिए यहाँ पर लिखाएगा l n a equal to यहाँ पर integrate और differentiation दोनों कट जाएगा तो बचे का क्या minus k t plus i यहाँ पर plus i हम लोग करेंगे i क्या है integration constant यह है equation 2 अब equation 2 में हम लोग t का value और a का value पूट करेंगे तो t का value लेंगे 0 और a का value लेंगे a note a note क्या है initial concentration है अब हम लोग इसको क्या कर देंगे equation 2 में हम लोग put कर देंगे equation 2 में अगर हम लोग put करेंगे तो क्या हो जाएगा l n a a के जगा में क्या लिखेंगे हम लोग a note लिखेंगे तो क्या हो जाएगा l n a note equal to minus k t का value क्या लिए है 0 लिए है minus k into 0 plus i अब क्या हो जाएगा 0 से k multiply होगा तो 0 हो जाएगा तो बचेगा क्या ln a not equal to i हो जाएगा ln a not equal to i ये क्या है integration value है अब इस value को हम लोग put कर देंगे putting value of i in equation two equation two में हम लोग put कर देंगे i का value को तो क्या हो जाएगा ln a equal to minus kt plus ln anote ln a इसको हम लोग क्या करेंगे इधर ले करके आएंगे यह plus है तो इधर आएगा तो यह minus में हो जाएगा minus ln anote equal to minus kt अब लोग की case में दो value अगर जब minus में होता है इसको यह divide में हो जाता है इसलिए यह divide में हो जाएगा ln a upon a note equal to minus kt minus को हम लोग इधर ले करके आएंगे तो क्या हो जाएगा जो ये value जो है वो पलट जाएगा मतलब ln a note upon a ये पलट जाएगा equal to kt अब ln ln को हम लोग क्या करेंगे ln को खोलना है इसलिए हम लोग क्या करेंगे मान लिया ln a equal to 2.303 log a ये value है तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे 2.303 log a note upon a equal to kt t को इधर ले कर कहाएगे तो क्या हो जाएगा 2.303 upon t log a note upon a equal to k इसलिए क्या हो जाएगा k equal to 2.303 upon t log a note upon a तो ये equation जो है first order reaction का constant value है constant का value है first order reaction का thank you students अगर आपको कहीं पर पूछना है तो comment करके पूछ सकते हैं I hope आप लोगों को समझ माया होगा तो next video में मिलते हैं तब तक के लिए बाई